ये मेरी हुई अपे कैसे अपना यूपी बी आर में जवना जगह पर रुमाल रखागल समझले सिट बुक हो गई कौन है बे का उसे है क्या गवारो वाली बाते कर रहा है यह जप इतो हने के समझ कूपर के नामबा सुपः सुपर सिंग मेड़ीन बिहार और पेट खराव होतो जुलाब होता है और तभीया खराव होतो अबूलन्स आता है हाः और किसवाश ख़राव होतो सुपर शींग आता है सुपर से, सुपर से. वाई, दॉक्तर. इंटूडक्षन के लिए इतना काफी है कि और बताऊं। हिसाब से समझाईला, ना समझला पर बेहिसाब मारीला. निकाल ले बाग हैसे न देख, नाम हवे सुपर हाई, यहां से कर एक. व५ व५ वौ ऐंस चांन सकता है आई आए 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 हुआ आए आए हुआ यह ए हुआ आए हुआ भाई कर सके एला है हाई ते है परेह कि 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 अ के लिटान है कि भूल को डाए, सबाए सिला डंकла दोilly마 युझ को अलोग लुझ जुङ नशा करने के लिए शराब खरी सकते हो, इस मुहिनी को नहीं, शराब तो धीरे-धीरे मारती है, लेकिन ये मुहिनी अपने खुसने के जल्वे से, अपने आशिकों को एक ही जटके में मार देती है, अरे हम सहीद ही होने तो आए हैं तुम्हारे पास, खाजा, अब ही ले सुतर बारा भाई, अब ही ले सुतर बारा भाई, अब ही तक उतरल नहीं के, अच्छा लावत है, तु शराब पी के आईल बाड़ा, रात के चदाल बहीं तक नहीं के उतरल तो हार, हम पूजा पाठ करीला, तु हमार धर्म भस्ट करें आईल बाड़ा, अरे तु लोगने के पास काम धंदा तो बाना, दिन बे खा पीया, मस सुना, हमार लंच टाइम में टिफिन लेके आज़े है, ठीक भा, हम लेके आवा थाई, हे भाई, हे ला, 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 ने बुगा, कला ही एरपोर्ट पहुंचने तो सीधा बार में पहुंच गए लिया, और तो बार में जाके बावाल मचा देला, हे भाई, एक चीज़ है, हार का मक्साद दा पोला की मक्साद़ एक दम साफ बाई शादी ओक भाद लिए हनीमून मलाई है हनीमून क्य करणा साथ है थे कर सांगे बी आ अंकष ना कि कर ला साथ है आच्छ है इस हम पूछतान नी शाद क्यक्त्र भाई हाई हासीना से कर दो मैम, न्यूस वाले आपके बारे में जूटी खबर दिखा रहे हैं टीवी पर कैसे जूटी खबर? किसी सिर्फिरे ने आपको अपनी गल्फरिंड बताया है और इसी खबर को बड़ा चड़ा कर न्यूस चैनलों पर दिखाया जा रहा है मैडम आज हम आपको एक ऐसे लड़के की तस्विर दिखाने जा रहे हैं जो अपने आपको हसीना खान का बॉइफिन बता रहा है देखिए ना मैडम आपके बारे में न्यूस चैनलों में पता नहीं क्या क्या दिखा रहा है यह रही तस्विर जिसका नाम है सूपर से इसे हम इसका पागलपन कहें या कुछ और जब भी हसीना खान ने इस बारे में कोई खुलासा नहीं किया है यह पहला मौका है जिब हसीना खान के बॉइफिर्ण के बारे में पता चल रहा है अब देखना यह है कि हसीना खान इस बात को मानती है या नहीं कौन ही लरका जो बे मौत मरना चाता है इसका पाइओ डेटर निकालो मुझे अभी केभी दो जी मैं वा भाईया उरे बंबाई में मसूर हो गए लिया लेकिन यह खुशिक बात नहीं छे उँ हसीना खान के मालूम पड़ी ना तो मरवा दी मरवा दी उस सब छोड़ हाँ ही सोच कि अगर तोर भाभी हमरा प्यार में पगला के खोली तक आ गई ली तते होकर स्वागत कैसे कर बे अरे ताता उँ आई ता आपन ख़ड़े-ख़ड़े स्वागत कर आई ना उपहले तोहरा के ठोकी ओकरे बाद हमरा आगी एबाई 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 बगवान नमा ना आवा कुना आज हमरा भगवान से ज्यादा अपना दिल पर भड़े काहिसे कि हमार दिल कहत रहे कि आज हसीना के हसीन चेहरा के सक्षात दर्सन हो जाई तो तुम मेरे बॉश्ट्रिंड हो और मैं तुमसे प्याल करती हूँ फिलहाल तो मैं ही करता हूँ धिरे-धिरे आप भी करने लगोगी मुझे पक्का यकीन है मुझे बदनाम करने का अंजाम जानता है तु मैं बदनामी का बदला बली चड़ा कर लेती हूँ बिलकुल मेरी बली चड़ा दो लेकिन मारने से पहले ही एक बार सोचना जरूर क्या मैं तुमसे प्यार करके गुनाह किया क्या ए सुन यह देख रहा है तु मेरी यू चुट्की बजाते तेरी सारी मजनोगिरी उतार देंगे मजनोगिरी के साथ साथ गुंडागिरी में भी अवल हूँ क्यों इन सब का जान लेना चाहती हो सुन नहीं मैं तुझे जानती हो और नहीं तुझे प्यार करती हो मेरा नाम अपने साथ जोड़ना बन कर मैं तुमसे प्यार करता हूँ न और उमीद है कि तुम भी मुझसे जल्द ही प्यार करोगी तो मुझे भी एक ही उम्मिद है कि तू अपना पागलपन छोड़ देगा वरना इसका भी इलाज है मेरे पास चलो वरना इसका भी आपना शोरा है असलाम वाले कुम भाय जान वाले कुम असलाम आओ, बेटा जी, आप हमारे लिए तो अभी भी बच्चे हो, लेकिन जमानी के लिए बड़े हो गया हो, हमें आप से कुछ ज़रूरी बात करनी है, बैठो पहले आप पानी पीजिए अरे उस बेखूफ को 200 क्रोड का मतलब नहीं पता है क्या बेटा जी, हम चाहते हैं कि अब आपका निकाह कर दिया जाए, तो अगर आपकी नजर में कोई लड़का हो तो हमें बता देजिए, नहीं भायजन, अब तक तो कोई लड़का पसंद नहीं, तो हम देखें, आपकी मर्जी, तो बताईए कि हमारी बेहन को कैसा शोहर चाहिए, फिरोज भाई, जिसके नाम से पूरा इंडिया का आपता है, मुझे ऐसा शोहर चाहिए, जिसके नाम से ही, खुद फिरोज खान का आप उठे, और उनकी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाए, ऐसा शोहर चाहिए मुझे, पिटाजी, इंडिया में ऐसा लड़का मिलना तो नामुम्किन है, लेकिन अपनी बेहन के लिए हम अल्लाद आला से दुआ करेंगे, कि आपकी ख्वाइश ज़रूर पुरी हो, और हम खुद भी ऐसे लड़के से मिलना चाहेंगे, हमें को ज़रूरी काम से दुबई जाना है, आप अपना ख्याल रखेगा, आए, जी, हो जाएगा, और वो बगलवाया फार्म हास, वो भी हो जाएगा, और बिल्लिंग की दर्स्रक्शन का क्या पॉस्टेशन है, रेड़ी हुआ की नहीं अपना, आए, जाने मन, होगे तुम यहाँ, तो लो मैं भी आ गया, तो तुम मेरा पीछा करते करते हैं यहाँ भी आ गय जहाँ तुम रहो, वहाँ मैं न रहूँ, ऐसा हो नहीं सकता, देखो, मैडम, आप चलिए, चलिए, मैडम, एम के लिए, अरे, एम प्रभू, एक बहुत पाल लिजिए, जब एकर से ग्रेट लिए तरह का रंबी है, तो इम, पंचाएं के बंचाएं के बंचाएं नजर ना किसी से लडाओंगी, किसी से भी दिल ना लगाओंगी किसी से भी दिल न लगाओंगे एक अभी डलेगा न अपना इना तिमाँ यार की चार दिवारी में जब फोस जाओगी जान तुमको होगा नायनुमान की अब बच जाएंगे भगवान तुमको होगा नायनुमान की अब बच जाएंगे भगवान जूट के जबेला में न परना है जूट के जबेला में न परना है लाहे लाहे संगे संगे काटला तुझानी काहे दुडे रात बाड़ू दे हो दिल जान नफसाओं के बैयापत में जान व्यार की चार दिवादे में जब फोस जाओगी जान तुमको होगा नाय अनुमान की अब बचाएंगे भगवान तुमको होगा नाय अनुमान की अब बचाएंगे भगवान जार बना की चार लेते हैं ये लड़के भी धूखाहे देते हैं देखला तुम हमारा से दिलावा लगा के सब सुख वहियां में पॉरिबू जाहां के करता है बड़ी परिसाँ परिसाँ तुमको होगा नाय अनुमान की अब बचाएंगे भगवान तुरा होई नाय अनुमान की अब बचाएंगे भगवान बचाएंगे भगवान देख रूंगी का अब पावर आपके आथ में नमस्कार आज की ताजा ख़वरों में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे सम्मादाता से यह पता चला है कि सुपर सिंग और हसीना कान गार्डन में देखे गई इससे यह पता चलता है सुपर सिंग की कही हुई बात सत सावित होती है यह देखिए कुछ तस्वीरें इन तस्वीरों को देखकर ऐसा लग रहा है कि यह दोनों काफी खुश नजर आ रहे हैं और बहुत जल्द परिने सुथ में बनने वाले हों और कल मुंबई में होने वाले भूचपुरी महत्सव में कई दिगजकलाकार आने वाले है यूपी बिहार और हमारे माराश करना पड़ेगा मैडम दिन भर जूटी ख़बर दिखाते रहते हैं सही का तो रहोखे वाली भाभी के प्यार अफ्तार पकड़ रहलबा इन न्यूज चैनल वाले भी हमनी के प्यार के पबलिसीटी करा थाने सा कालाई फुटो ही आप काड़ानों खिच लेती मीडिया वाले के लागे काई से पहुच गई आप सभी दर्सकों का लाइफ इस्टूडियो में बहुत-बहुत स्वागत आज हम आप लोग को ऐसे सक्सिया से मिलवाने जा रहे हैं जो कि मुंबई के हर न्यूज चैनल हर न्यूज पेपर में सुर्खिया बटो रहे हैं आज हमारे साथ इस्टूडियो में है मैड़म मैम देखे ना ये न्यूज चैनल वाले फिर से क्या रिखा रहे हैं दन्यवाद सर आप हमारे दर्सकों को मताएं कि हसीना खान से आपके पहली मुलाकात कब कहा और कैसे हुए थी पहली मिलन जब होई थी तो मैं उनिस साल का था और दीन वेलेंटाइन डेगा क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? नो थैंक्स, माइ ब्रदर इस कमी जी जी मैम, क्या आप भी से पहले से जानती हैं? शाट आप! क्या तुम भी इसकी बात का यकिन करती हो? नहीं इससे तो मैं बताऊंगी अप अच्छा, फिर क्या होगा सर? आप दुबारा का पहले दूसरी बार हम मिले घर पे आए जानेमन अरे आप यहाँ? जी हाँ प्यार जे रोग होला न वो बड़ी खतरनाक होला नाहीं समय देखेला और नाहीं जगय तांक यू वाह सर, ये तो आपकी लब स्टोरी पूरी फिल्मों की तरह आगे बढ़ती जा रही है ये तो आपके प्यार की पहली सीड़ी थे ना? सर, आगे बताएए, हसीना खान ने आपको ग्रीन सिगलल कब दिया और आप से उनको प्यार कब हुआ? हम लोगों की मुलाकात हुई नजरे लड़ी, फिर प्यार तो होना ही था ओ, हाई हाई, बाइदवे मेरा नाम सूपर सिंग है मेरा नाम हसीना खान, वैसे आपके नाम के साथ साथ आपका स्टाइल भी काफी सूपर है वो तो है तो क्या आप यहां रोज आते हैं? नहीं, लेकिन जो पास में बीच है, वहां आमेसा आता हूँ गुड, अच्छा सूनिये, मेना जिम जाने का टाइम है, मैं आपसे बाद में मिलती हूँ बाई बाई हे हाई अरे, आज आप सुबह-सुबह यहां? आप हीने तो बुलाया था मैंने? मैंने कब बुलाया था? क्यो? कल आपने बिना पूछे यह क्यों बता दिया था? क्या आप रोज सुबह-सुबह बीच आते हैं? ओ, तो आप समझ ही गए हो तो, मुझे आपसे एक और बात बोलनी थी आपको कैसे पता कि मैं आपको I love you बोलने वाला हूँ? जब कोई लड़का एक लड़की का पीछा कर रहा हो, बातों ही बातों में उसे मिलने को बुला रहा हो, तो लड़की समझ जाती है कि लड़का उसे पसंद करता है अब आप जान ही गए हो कि मैं आपको पसंद करता हूँ, तो आप भी अपना पसंद बता ही दीजी I love you too क्या हुआ? इस जवाब की उमीद नहीं थी? उमीद थी? पर इतनी जल्दी नहीं नोई गोल मामा की हैं पापा कैले पटना साथी से पहिले देखाले चाहे लुकी बता हार लेखा हो माजा कोही ना मेली मुखका सु लहराम को भाइदाः उठाला रजाओ मोखका सु लहराम को भाइदाः उठाला रजाओ माँ को सुन नहरा बातो फैरा पुठाना रजा खोल लंखा जाना दो के लाज तूटला रजा तिनों ही मैं बोंद कोईल चाहिलू की बाता हद लेखा हो पता हर लेखा हो माजा कोही ना मिली काल हवाना घोर चनी पारे वो को रवां के सुथ रजा आन को हर घार के लिका हो किला के ना ही भोंद रजा और काल हवाना घोर चनी पारे वो को रवां के सोख रा जाओ मान तो हर हर घाए लेखा हो के ला के ना ही भोंद रा जाओ वान धार घोर खाय के खोजेलू जी कौन्ची ली भाताहर लेखा हो माजाय कोही ना मिली वा सुपर सिंग जी आप क्यों रसिना जी की लॉज स्टोरी किसी फिल्मी लॉज स्टोरी से कम नहीं है सर अगर ये लॉबी स्टोरी भोचपुरी के सुपर इस्टार्ट डारेक्टर सोजीत कुमार सिंग को मिल जाए तो एक बेहतरीन सिनेवा बना सकते हैं हाँ वो तो है सुनो जी मैम इसमाज़नो को फोन लगाओ और अभी के भी यहाँ बुलाओ हलो सुपर सिंग मैं हसीना खान की सेकरेटरी बोल रही है मैडम ने तुम्हें अभी के अभी बुलाया है आव अतानी वोट आ रहा हूँ सर आप कहा जाने की बात कर रहे है मेरी गल्फरेंड का फोन था बुला रही है वो भी अभी के अभी आओ बेश्वरम आशिक तुम्हारा इंतिजार था तुम्हारा इंतिजार खतम हुआ जाने मन कहीं तुम इस बेशरमासी की बेशरमी देखकर दिल तो नहीं दे बैठी अगर ऐसा है तो मेरा बेशरम बनना काम्याब हुआ इंतिव्यू में तो बहुत ही मजनुगिरी की बाते कर रहे थे तो चलो एक काम करते हैं क्या तुम इस लेला को पाने के लिए एक इम्तिहाद होगे इम्तिहान क्या जान भी दे दूँगा तुम्हारे लिए बोलो तो सही मैं लेफ से जा रही हूँ और तुम आओगे सीडियों से और तुम्हारे पास वक्त होगा सिर्फ दो मिनित का और अगर उस दो मिनित में तुम उपर पहुँच गए तो तुम मेरे प्यार के इम्तिहान में पास हो जाओगे और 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 तुम्हें इस हसीना के हसीन होटों को चूमने का अफसर मिलेगा यह टाइम स्टाट्स नाओ यह यह मैं प्री आपड तुम में प्याओगे रिजर दोस्टाट्स नाओोल यह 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 कर दो झालु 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 हुआ है। पुर वेह. – पुह जो हुआ. बूरेफ खूले खूह एक बूले एक अब तुम्हें पुरे दुनिया को बताने की कोई जरुवत नहीं है कि मैं तुम्हारी गर्ल्फरेंड हूँ अब मैं खुद सब को बताऊंगी कि तुम मेरे बॉइफरेंड हो कि तुम्हारी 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 में तर दोजिए जाया है रात भने एको बेर पलोग नहीं हिला का कोई से जिते सवाद नहीं मिला sunrise भने को बेर पलोग नहीं हिला ना कहीं से जिते सवाद नहीं मिला ये तो पताता है मेल नहीं हुआ भी बारी मेरा हुए नो देل भी बारी मेरा हुए नो देल ए हिसे राते खेल नहीं हुआ तर्चो भी होई कया फेल एही से राते खेल नहीं हुआ तूटल ना चूड़ी कलोई उने छूछे दी तल सारी रतिया हो आजनोत दल सुनो ये धनिया हम ही उता रब नथिया हो सरधा पतरता चरह बना हो पूर दिल सपनों रोखावो चानीन भोटर मोय तरी भी मोगे पते लस धोखावो तेज बल तो ना काहे सेल नहीं हुआ धी बारी मेरा हुए न ते धी बारी मेरा हुए न ते तेही से राते खेल नहीं हुआ तर्चो भी होई करा पेर तेही से दाते खेल नहीं हुआ तर्चो भी होई करा पेर तेहीं हुआ काका पताई हम बतिया वावल भी भाई नहीं उज हो पाके तु लोन पन को खपियाओ भूलकर कोली जलाना भो तुनो ये रोनी योन होनी आख़बे लागे न ठीक से निसा न हो तो ने काला न पिया देह नहीं छुआ धीबारी में न हुए न दे धीबारी में न हुए न दे धीबारी में न हुए न दे एही से राते खेंग नहीं हुआ तर्चो भी होई करा पेर एही से राते खेंग नहीं हुआ अब का अब तब तब का है वेटर जी सर एक बोत लाउला जी कारे सब एहीं पीले बे तांदरामा कापी अबे अरे भाईया हमरे के बहुत डलागा ताजी कारे अरे भाईया उँ हसीना जब से घर में आयलना हमरा के लागल के तोरा जानके साथे साथे हमरों जान चल जाए अब हम बजगे निए एक सिखाती पिये तानों टेंशन मतले हमरा रहते तोरा कुछ ना हुई अरे भाईया तू हसीना के भाईक ना जनता उबड़ खतर ना कात्मी पा तो फका हाँ भाईया इस समझा के उतोपई है अरे जब बहीनी ये बम दिया था भाई तो फोखबे न करी पर हमारा कौनों फरक निखे पड़े वाला आज प्रोग्राम देखे के मिली की ना भाई जान भाईया के ये मतले रहे प्रोग्राम नहीं आज तेरे को फूल सो दिखाऊंगा बोल पहर तोड़ों के हाथ लागात्ता तोरी कुकुर हमरा बारे में ठीक से इंट्रोडक्सन देले निखे अज आप घुम फिर के ते हूँ आईये गिल्वाड़े ता टेलर देखिये ले मारो ने ये तेड़ी तो प्रुब क्यों आईये ले विरा प्रुब क्यों हो ने प्रुब क्यों हो ले डिखे थे ते ते तुम प्रुब हुप आव हाँ ह hail सब करे झुता देला 이미 टेलर थेखाउ डा अबाइ फिल्मा तकाव बाका चल या अल्ला, मैंने आज तक आप से कुछ नहीं मांगा लेकिन अब मुझे उस इंसान से मिला दो जिसको मैं पूरी शिद्दत से चाहने लगी हूँ सच में भाइजान आपने तो पूरी हिंदुस्तानी पुलिस को धूल चटा दिया है और हिंदुस्तान का क्या हाल है भाइजान, हिंदुस्तान का अलम तो ये है कि पूरे हिंदुस्तान में आपी का खौफ चाहा हुआ है खौफ काफी नहीं है देहशत पहलाना है मेरे नाम का और उकाम तुम्हारा है ज़रूर भाइजान अब एक मिड़ भाइजान हाँ सत्तार भाइजान, आप जल्दी इधर आजाओ वापस यहाँ कोछ ठीक नहीं हो रहा है बतलब भाइजान वो सूपर सिंग करके है वो असलम को भी बहुत मारा और मेरे को भी और भाइजान हसीना आप भी को भी बहुत टॉर्चर कर रहा है भाइजान उसकी इतनी आउकात शेर जब गुफा में सोया हुआ होता है तो जंगल में कुटों के भोकने की आवाजे कुछ जादा ही आने लगती है तो फिकर मत कर मैं अभी हिंदुस्तान के लिए निकल रहा हूँ ठीक है भाइजान फिरोज कोई प्राब्लम है क्या नहीं भाइजान कुछ खास प्राब्लम नहीं है आफिकर मत कीजे मैं हैंडल कर लूँगा मुझे अभी हिंदुस्तान के लिए निकलना होगा कौन है वो जिसने अपने मौत को दाउत दिये हैं। बाई जान। सूपर सिंध नाम है उसका। सूपर सिंध नाम होने से कोई सूपर हीरो नहीं होता। तुम्हारे रहते उसने हसीना को छेंडे की जुरत की है। लेकिन शायद उसे मालूम नहीं कि उसने फिरोज खान की बेहन को छेंडे की गुस्ताकी की है। अब समझ लेकि उस सूपर सिंध को उपर से बुलावा आगया है। भाई जान। मुझे लगता हसीना बेहन भी उसे काफी चाहने लगी है। खामश। हसीना की चाहत जब तक प्यार में बतले। उस सूपर सिंध के जिंदेकी को मौत में बदल दूगा। उससे मेरी मीटिंग फिक्स कर। जी भाई जान। घर मेना टमाटर बना गोभी बना बैगन बना धनिया पत्तावा। आलू छोड़ के कुछ है निके। सबजी का खाग बनाई। तु लोग घर में बैटके लूडो खेलता रहा। कुछ कामों करभा। जा बजार सबजी लेवा जा। अरे बाउची है चाउथी गोटिया पेला ही देता है। भग सारे भग। चाउथी गोटिया पेला ही देए। ये हट लोग। अरे भईया एक्टपात पूछी का। पूछ। गुसापत नहा। सही में तु उकरास प्यार करे लगा। ये पताईजे पताईजे गुसापत नहीं का। ये बताईजे ये चल तेरे को फिरोज भाई ने बुलाया। फिरोज भाई ये कौन है? आरे भाईया पता उली रहली ने उह असीनक भाई बड़ा खातर डागबा चल मेरे साथ तेरे को पता चल लाएगा फिरोज भाई कौन है? नहीं चलूंगा क्या बोला? नहीं चलूंगा उठा रहे इसको परे रहे पता उसको मिलना है बोलो मेरे से खुद आके मिले निगल तेरी माँ कब अगर तु मेरा खास नहीं होता तो इस वक मात के पास होता राजा बनना असान है लेकिन हुकूमत करना उतना ही मुश्किल मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी ये सल्तनत खड़ी की है और तुम जैसे निकम्मों की वज़ा से इसे गर्त में मिलने नहीं दूगा उस सुपर सिंग को फोन लगा फिरोज खान बोल रहा हूं बोलो फिरोज आज शाम को साथ बजे मेरे अड़ परा मिलना किसको है तेरे को या मेरे को मेरे को टाइम और जगे मैं फिक्स करूँगा मन्सूर मुंबई सेंट्रल फैक्ट्री बहुत अकड है तुझ में तेरी अकड को मौत की शकल दूगा मैं मैं डाइरेक्ट मुद्दे बढ़ाता हूं तु मेरी बेहन के पीछे पड़ा हुआ है इसका मतलब तु अभी ठीक से मुझे जानता नहीं है क्योंकि अगर मुझे जान जाता तो मेरी बेहन की परचाई से भी खौफ खाता है तु एक समय भड़ुआ गिरी करता था छोटे बड़े नेताओं के पास लड़किया सपलाई करके धंदा किया उसके बाद तेरा संपर्क अंडर वर्ल्ड से हुआ तेरा असली नाम करीम है और तेरी नजर पूरे भारत पे राज करने की है जो मैं होने नहीं दूँगा क्या सही बोला न बस मेरी बेहन तुझे पसंद कर दिया इसलिए अभी तक खामोश हो वरना आस तक किसी कुत्ते की जुर्रत नहीं हो इस तरह बात करने की सीधे सीधे बोल मेरी बेहन का पीछा छोड़ने का क्या लेगा तू लोंगा नहीं बस खेलूंगा क्या कि बीसी मतलब भाई जान कौन बनेगा करोरपती तेन सवाल पूछूंगा अगर तीनों का सही जवाब दिये तो तुम करोरपती तो नहीं बनोगे लेकिन हाँ हम तोरे बहीन के भतार बने एक वाप छोड़ दें ज्यादा सोच मत आसान सवाल पुछूंगा ओप्सन दूँगा और लाइफ लाइफ लाइन भी मन्जूर है पहला सवाल भारत का परधान मंतरी कौन है मुझे तेरे जैसे से यहीं उमिद थी क्योंकि तुझ जैसो की आउकात मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ अरे इसका चवाब तो बच्चे बच्चे को पता है नरेंद्र मोदी वाह गुड़ दूसरा सवाल हम लोग जहां हैं यानि मुंबई यह किस राजिय में पढ़ता है आपके ओप्सन है है लगता है तो केबी सी नहीं मजाक मजाक खेल रहा है अरे इसका जवाब भी पुरी दुनिया को पता है कि मुंबई महराष्टों में पढ़ता है हाँ वो तो है फिरोज काफी इंटिलिजेंट है चलो अब आखरी सवाल ध्यान से सुनना और इसका सही जवाब देना जंगेज कहा है बस भाजान बोले तो अभी इसे ठोब दो क्या बकरा है तू सायद तुम सुन नहीं पाए चंगेज खान कहा है ओप्सन है मुंबई, सिंगापूर, मलेसिया या पकिस्तान भाजान लाइफ लाइफ लाइण यूज कर सकते हूँ अगर जबाब नहीं मालुम तो लाइफ लाइण यूज नहीं तरी लाइफ को फ्यूज करूँगमे नहीं आप आप खूर तया हुआ क्या शुट सवाल फिर से पूछना पड़ेगा या जवाब मिलेगा दुभाई अरे मोहिनी डार्लिंग आप पुलिस के ड्रेस में मोहिनी नहीं SP मोना हूँ मैं SP मोना ये कब बनी अरस्ट हिम येस SP मोना सर्फ हमें हुक्म का इक का मिल गया आपकी तलाश पूरी हुई गड़ बड़ ये शेर अबाउट हिम येस सर्फ शेर जैसा दहारता है किसी से बिलकुल नहीं डरता पहले मारता है फिर सोसता है वो बारुत का गोला है वो मामली इंसान नहीं है सर मतलब सर वो एक क्रैक फाइटर है क्या बात है तुम्हारे तो हावभावी बदल गए पूलिस वाले इतनी इज़त दे रहे हैं पहली बार देख रहा हूँ अरे मोहिनी मुझे लॉक अप में नहीं डालोगी क्या पहली बात तो ये मेरा नाम मोहिनी नहीं मोना है इतने दिनों से तो मैं तुम्हें मोहिनी नाम से ही जानता था इसलिए आदत पड़ गई है सोड़ो दूसरी बात क्या है पताओ मोहिनी अब अब सॉरी मोना दूसरी बात ये कि चुपचप बैठे रहो जैहन सर जैहन शंकर तुम् यूम्हें है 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 अ सर आप इसे जानते हैं? हाँ, ये हमारे ही रॉय एजिंसी का एक बहादूर एजेंट है, शंकर. लेकिन ये अभी तक जिन्दा है, ये बात मैं नहीं जानता था. बोलो शंकर, तुम जिन्दा हो, ये बात तुमने हम सबसे क्यों छुपाई? हम लोग तो समझें कि तुम मारे जा चुके हो. मजबूरी थी, सर. कोई मजबूरी नहीं थी. कहते क्यों नहीं कि अपना फर्स निभाने में नाकाव रहे? इसलिए अपने आपको मेरे थोशित करके, एक दूसरी जिन्दगी जीने लगे, वो भी बैचान बदल कर. जिसके पूरी जिन्दगी ही जिन्दगी जीन गई हूँ, वो कौन से जिन्दगी जीएगा, सर? अब कुछ भी कहने सुनने का कोई फाइदा नहीं. ये साबित हो चुका है कि तुम डरपोख हो, देश द्रोई हो. तुमने रोई जिन्दगी के आँखों बे धूल जोकर है, हम सब को चीट किया है, चीट तो आप ने किया है, अगर उसिन जंगेज को छोड़ने का ओडर नहीं देते, तो हमारा जाता, और कई जिन्दगिया बच जाती, रही बात देश भक्ती की, तो मैं हमेशा से एक सच् भक्त रहा हूँ, भक्त रहा हूँ, यह उस समय की बात है, जब मैं राची मिसन पर था, पलंगिया, एपिया, स्वर्नेन, इंदिया, खाक चरी, तुम लोग कौन हो, हमारे क्लास में क्या कर रहे हो, तुरा पता रहेगा, आज जोमवार बा, स्कूल बंद बा, सरकारी जोमवार बना के रख दिया, तुम लोगोंने यहा, तु कोन है बे, लिक्रफार यहां से, पुलिस को बुलाना पड़ेगा काफोन करके, अच्छु, ज्यादा लग्ज़ धरता रहा, तोनी सम्झाव एक राके रहे, सम्झाव एक राके, हुप, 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 हुप सर, आप जाके समझाएए ना उनको, मेरी बॉड़ी के तो नट डिले कर दिये हैं, वो लोग जब आपकी बात नहीं मान रहे हैं, तो क्या मेरी बात मानेंगे, मैं नहीं जाओंगा, सर, आप स्कूल के प्रिंसिपल हैं, आपकी बात मानेंगे वो लोग, मानेंगे नहीं, मा वो भी बहुत ज्यादा सर अपना पोन दीजे दीजेना सर लो हलो शंकर भाया लुआ टीजे जयाद कि अपने पैरों पर लेकिन जाएगा अपनों के कंधों पर हमारे इलाके में आने वाले का पैर का निशान तो मिलता है लेकिन जाने वाले का नहीं फॉर यॉर इंफर्मेशन मेरे से मार खाने के बाद लोग जिन्दा तो रहता है पर जीने लाइक नहीं माफ कर दी जाहिदी हम राखे तो नहीं के पता होगे कि जाहिए बच्चे हमारे देश के भाविस्चा है दुबारा कब लेकन पाँख देखावे कोसिस भाईल न तरह याँख देखावे के लाइक ना रही शंकर पहे बहुत भाई दंश्याद बेटा शंकर बहुत धन्यवाद बेट्याए कि अरे शंकर भाई आले शंकर भाई आले शंकर माई, तु अभी ले जागल बढ़े? अपने बेटा के बिना खियाईले हम कैसे सुच्चा केला, हाँ? माई, तुझे ता एक सहारा हुआ अमार अच्छा, तु जाके हात मुद्धोला, हम खाना लगावातानी ठीक माई दुले राजा के आने की खुशी में दुलेनिया तो बिलकुल लाल हुए जा रही है क्यों प्रिया? दी दी पाहूं लोग आगल बढ़ाना, ज़दी चलो अच्छा, चलो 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 जी, लाइका तो बहुत अच्छा बा हमनी के तरफ से ए रिस्ता फाइनल हुए बाकी रवालो के अगर हमा बेटी से कुछ पुछे को है तो पुछली बेटा, इ लाइकी पसंद कर ली हा तीन साल तक तोर कुंडली में कौनो लाइकी नेखी बांसमचला हाँ, बेटी, तो हर नाम का हाँ लच्मी, लच्मी नामाइकर, सर्माती है नू अरे वा, एकदम देवी जैसन रूप और लक्ष्मी नाम, बहुत बढ़ियां हमरा क्यना अपना घर खातीर, एकदम लक्ष्मी जैसन पतो चाहिए हमरा के रिष्टा मंजूर भा, हाँ, ठीक बा, लेकिन हमरा लागत रहे नू कि लड़का लड़की के आपस में एक बार बात को लेवेगज़ें अरे नाना, ओकर कोनो जरुत नेखे, हमरा बेटा की तरफ से भी हाँ भा, हाँ माई, आजकल गूंगों लेके मिला तरे सा, बात में तोरे तकलीफ हुई, मतिया आले बेते ठीक बा, ठीक बा, ठीक बा, तुझा पूछी, जोन कुछ भी पूछे के बाद वाट इस योर नेम हम पूछातानी तो हर नाम का हाँ निचवा तो बताओनी हाँ हम भुला गईनी और फिर से तो हमके बताओं में कौनो दिकत बाका माई नेमिज राधा रावरो इंग्लिस कमजोरे बाका, हमार नाम राधा हा लेकिन निचवा तो लक्षमी बताओलू हाँ तो जब मालूमे रहे तो काहे पूछा तरह लोड़ पहारे भीया कहारी देखा घुमा फिरा के बाद करे कोनो मतलब बाना साप साप कही ताभी हमार साधी करे के मूड नहीं खे उता माई हमके जवर जस्ती इहां लेके आईल भीया एक काम करा तू नीचे जाके बोल दिया कि हमके लई का पसंद नेखे थैंक्यू भाईया का भाईया उख का हाना कि हमार पहले ही से गो चक्कर बा बस बस तू ता हमार काम है असान का दलू बाहीन चला टिक सुख्रीय जदो पहला शक्रणा पाम करें जोडिवा एक उतलो आण का सान 102.0 असलाम अलेकुम बॉस। वालेकुम असलाम। मुबारक हो। शुक्रिया बॉसुक्रिया असलाम अलेकुम जैकी भाई। बहुत बहुत सुक्रिया बॉस। कि आप अपना किम्ती टाइम निकाल के आए। अरे तुम तो मेरे बच्चे यसे हो। रफीक, यह हमारे यहां के सबसे खास मेमान है, इनके मेमान नावाजी में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, ध्यान रखिएगा, बस तस्रीफ रखिए, जैकी बाई, तस्रीफ रखिए वेटर, यह हमारे बस है, उनके बगल में जो बैठा न, उनका भाई है, शुक्रिया यह हमारी खुशनसीबी है, कि वो हमारे लिए आए, बहुत सुन्दर लग रही है, जी शुक्रिया जी शुक्रिया दुलन तुम्हे पसंद आ गई है, क्या? हाँ भाईजार, यह मुझे बहुत पसंद है, यह तो मुझे चाहिए उससे पहले सुहागरा तु ही मनाएगा प्लीज बॉस, जैकी को रोग लोना बॉस मैं आपका बहुत दिनों सफादार रहा हूं, बॉस मेरे साथ तो ऐसा मत किजिये, बॉस बॉस, बोलो ने जैकी को रुखने के लिए, बॉस रुबिना रुबिना बॉस, रोग लो ना बॉस मैं अपने बीबी से बहुत प्यार करता हूं, बॉस तुम्हें गया लगता है, मैं अपने भाई चे प्यार नहीं करता हूं अरे, सुन, पध्धू एक बार उसकी ये इच्छा पूरी हो जाने दिए फिर तु लेजा अपनी बीबी को उठाके हमें कौन सा उसको यहां रखना है बॉस मैं जाओ आपकी जान बचा सकता हूं न तो अपनी बीबी को भी बचा सकता हूं मुझ में इतनी हिम्मत है कि मैं अपनी प्यार की रच्चा खूद कर सकता हूं मैं बचाओंगा अपनी बीबी को अब डॉक्टर सिंग यहां आएंगे और आपको वाइरस के बारे में बताएंगे आए डॉक्टर सिंग गूड इबनिंग अबरिबडी आज एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक पे बात करने के लिए मैंने ये सेमिनार और्गनाइज किया है जैसे कि आप सबको पता है कि आज नए नए बीमारियां नए नए सिम्टम्स तमाम मरीजों में दिखाई दे रहा है और जिसके इलाज के लिए हम डॉक्टर्स और बैग्यानिक हमेशा तयार रहते हैं लेकिन बिसेश आज एक ऐसी बीमारी के बारे में मैं जानकारी देना चाहता हूँ जो बच्चो पर अपना प्रभाव डाल रही है सर इस वाइरस का नाम क्या है अभी इस वाइरस के बारे में कुछ पता नहीं चला है लेकिन सर इंडिया में तो अभी ऐसा एक भी केस नहीं पाया गया है देखिए ये बीमारी ये वाइरस जो है ये विदेश में बहुत तेजी से फैल रहा है ये बहुत जल्द हमारे हिंदूस्तान में आ सकता है एक्सक्यूज मी सर क्या इस वाइरस के बारे में और भी कुछ बता सकते हैं आप जी जरूर मुझे पता था कि आप लोगों के मन में ए सवाल जरूर उठ रहा होगा जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया ये वाइरस बच्चों पर अपना बहुत प्रभाव डालता है जिसकी वज़ा से सांस रूख जाती है और फेफडे तक आक्सिजन नहीं पहुच पाती और मरीज की मौत हो जाती है इसलिए आज इस सेमिनार का आयोजन इस वाइरस के बारे में जानकारी देने के लिए मैंने आयोजित किया था और हाँ इस वाइरस के लिए दुनिया भर के डॉक्टर और सांटिस्ट राट-दिन रिसर्च पर लगे हुए है कि इस वाइरस से कैसे निदान पाये जाए अखिर यह उआ कैसे यार्डी होस्टिकल से बहुत की खबर आते ही पूरे शेहर में को राम मत गया है हर जगह से चक्का जाम और तोड़ फोर की घटना है सामने आ रही है ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये कड्रू की घटना है इसमें सबसे ज़्यादा चात संगठन के लोग शामिल हैं और इसमें शहर की जंता को काफी प्रॉब्लम हो रही है अरे मैं तुम्हें दॉक्टर सिंग बोलूँ या बिजनेसमैन बोलूँ तुमने तो कमाल कर दिया अरे एक जटके में इतना बड़ा मुनाफा करवा दिया तुमने वाह आन गया तेरे दिमाग को और तेरे शेतानी आइडिया को आक्सिजन की कमी दिखा के 37 बच्चों की लाशों को तुमने ठीकाने लगा दिया यह आसान काम नहीं है सुक्रिया खांसार अच्छा ये बताइए मैंने उन मरे हुए बच्चों की जो आखे और किड्नी निकाल कर आपको बेजी थी मार्केट में अच्छा दाम मिल रहा है न अच्छा दाम अरे बहुत अच्छा दाम मिला फूरा स्टाक खतम हो गया माशा अल्ला अगर इस तरह से चलते रहे तो हम कहां से कहां पहुँच जाएंगे अब भीज रहे हैं उपला स्टाक यहां किड्नी और आखों की बहुत जरूरत है लाइन लगी पड़ी है मैं जब तक हास्पिटल में बना हूं खान साहब सप्लाई जारी रहेगी आप मेरे हिस्से का ख्याल रखना अरे फिकर नॉट डॉक्टर सेंग तुम्हें तुम्हारे हिस्से से बढ़कर मिलेगा खुदा हाफिस खुदा हाफिस खान साहब हाँ बोल भाईया नंदू के फोना ही रहे हुकर घरवाली के पेटे में बहुत दरद्व भाईया आप जल्दी से आजें भीया ठीक भाई हाँ- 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 खॉट कर दो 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 कर कि पेर मिलाड़ जसे कर इंग सरदे मिलाड़ झाल कि फूर सकाल फज्सकाल कि उाथए़ जचितीड है egeव कि हप खाल एक मिनट एक मिनट आप लोग यह रुकिए सब ठीक हो जाए सब झारला झारला B सब पहा थाए सब आप अीज़ इनक जाए लेक में अीज़ ओ करमा आप आप जाए आप ए एए, जाप आप आप एए एए, एए तो अगर आपन खैरीय चाहत हो तो यहां से निकल जो देश के हर बच्चन से हमारा मतलब बाह अर अल बात तोहनी के तोहनी के फेस के डिजाइन तो हम दू मिनट में चेंज कर देब यह इसे ना मानी मारा साने करा के कर दो हुआ हाँ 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 सच सच बाल भाईया भाया आ हमार कॉनों गल्तीने के हम सिर्थ इस सब काम पुछा कादर करने तुम लोगे यहालत किस ने की? कहीं किसी डाड़ी से टकरा तो नहीं गए एक क्रेक आदमी मिल गए लिए लाहल उहें मार बार के हमनी के यह दसा कर दिया लास बहुत दर्द हो रहा है ना? बहुत ज्यादा आपको भी देखती हूँ अहां आपको भी देखती हूँ बहुत देखर बार के हमनी के यहालत के लिए से एक्सक्यूज मी तुमने इन सब को मारा है गुण्डे हो तो किसी को भी मार सकते हो राइट? तुम इनसान के खून की कीमत जानते हो सब का बलड ग्रूप अलग-अलग होता है हर इंसान को इज़ट के साथ जीने का हक होता है खेर छोड़ो तुम्हें जरा भी अंदाजा है अगर किसी के हाथ पेर तूट जाए वो हड़ी जुडने में भी वक्त लट जाता है और जब तक जुडन आ जाए छोटे बच्चे की तरह उसके 24 गंटे ख्याल रखना पड़ता है Do you understand? देखो कितने खरोच आई है मैडम जी ये लोग जिन्दा है यही बहुत है आपको इनकी खरोच दिख रही है इन बच्चों का भविस नहीं मतलब? मतलब ये मैडम जी क्या है ये लोग किसी भी माबाप का सपना चुराकर अनाथ बनाकर रोड पर भीख मंगवाएंगे इन पॉसिबल ये मैं नहीं देख सकता गोलू? हाँ भी या मर हम पट्टी लगवा के ये लोग इनके घर पहुचा दिया भाईया मेरा तो कोई नहीं है मैं कहाँ जाओ मैं हूँ ना बेटा आओ दो इदर इलाद हो रहा है ना चुक चाप बैठो लब बेटा थैंक्यू भाईया थैंक्यू भाईया वाव हलो सर हम बोली का बात बाद सॉरी कल मैंने आपको कुछ गलत बोल दिया होतो कौनो बात ना अगर आपके जगा हम होती तसायद ये कहती नाइस आइम डॉक्टर संचिता हमार नाम संकर वाव मेरी नाइस नेम अब बहुत अच्छे हो बहुत आपको एक बात बोले क्या अब बोली ना आप मुझे अच्छे लगने लगे हैं अब आपको अब यू तो ओकर दिल बहुत खुश हो जाई छेक बाहम मिल ले ओकर पढ़ाई लिखाई के संचलाता अरे भाया पढ़ाई लिखाई में ता नंबर वन भीया अरे ओकरा होस्टले से ता आओध बानी गुडिया पर भी सेज ध्यान रखिया जी भीया दर्द हुआ? नहीं गुड बॉइ चिंदा की कोई बात नहीं है मैंने इंजेक्शन लगा दिया है कुछ मेडिसन्स में लिख देती हूँ महमुली सब उखारे टाइम टाइम पर दे दीजेगा जी दोक्टर, सब ठीक हो जाएगा जी, थैंक य दोक्टर थैंक यू टेक केर हरे आप यहाँ बोश्पूरी ना आवे समझती हूँ लेकिन बोल नहीं पाती काता इसे बाड़ू जी से तोके पते ना रहे कि हमी हमी लग मुझे क्या पता अच्छा ए साथ बज़े तुही न बला अलुहा मैं बोली थी मेरी चुट्टी साथ बज़े होती है हम सोचने खेर ठीक बजा था नि अरे बैठे न इतनी भी क्या चल्दी हो रही है एक बात बताओ तुहमसे हमारा साथी के बारे में काहला पुछले रहो अब आपको पता है इंसान का दिल एक मिनिट में 72 बार धड़कता है लेकिन जब से मैंने आपको देखा है मेरे दिल की धड़कने और बढ़ गई है ओ अईसन बात बा मेरे दिल में जो था मैंने क्या दिया अरे कबसे मैं ही बोले जा रही हूँ आप भी कुछ बोलिये न अब हम का बोली ज़ा उन हमारा बोले के तो उन तू ही बोल दे लू आपको याद करना मेरी आदत बन गई है आपका ख्यार रखना मेरी फित्रत बन गई है आपसे मिलना मेरी चाहत बन गई है आपको प्यार करना मेरी सरूरत बन गई है तोहरा सुन्दर ता से भी सुन्दर तोहरा वाज बहा बाते बनाना तो कोई आप से सीखे खैर का बात बहा एतना रात के फोन कई लू अपसे मिलने का मन कर रहा था क्या कल सुबा आप हॉस्टिल के सामने आ सकते हैं। का है ना। जरूराइब। हाँ। वाव। थैंक यू। गुट नाइट। ओके बाबाई। अरे शंकर बेटा। गुटतना हमडलाद। अरे वाव। अरे वाव। हम्रह के छोड़ा। माई। काबत भा। हमके जरूरी भाड़ा लेके जाएगा। हाँ, तो हम्रह के छोड़ दिया। भीलत लेके छल जाई हा? हम रंदू के बोल लेता नी तो जोड़ दी। अच्छा ठीक बाँ याद से बोलती हा नम्दू कि हाँ में दार करता नहीं हाँ थैंक्यू जीजू बाई चली जली बाई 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 शंकर बाई शंकर तुम भी चलो नो मेरे साथ अमरा आईसन फंक्सर में गईल अच्छा ना लागेला क्यों नहीं फ्यूचर में तो हमें भी ऐसा प्रोग्राम रखना पड़ेगा बिल्कुल रखाई तु चलो डेमो देखते हैं तु चलो हम आउतानी ठीक है जल्दी आजाओ जी बिल्कुल अभी आपा हाँ अमरा के देर होता हम जातानी चली ठीक बाई नमस्ते अच्छा नमस्ते अच्छा नमस्ते बहुत सुन्दर शादी में केकरा साथ थे अलवरू अरे मैं अपने होने वाले पदी के साथ आई हूँ अरे सुनिये ना अरे सुनिये तो अरे सुनिये ना चली ना यह देखे माई तू इहां माई अच्छा तो इहे भाड़ा अरे यार आधा घंटा हो गई माई अभी तक सी आईडी रेखा पूस्ता आजकर रहा भी है हमके तो डर लगा तो संजीता कहीं कुछ आगे चलना चाहे आधा तू तनिकव टेंशन मतला अगर काकी ना मनिया ना तू भाग के भाजी के सथे भिया कर लिया हाँ और भाग के कहां जाई तुना नानि की हाँ अरे ना भाईया बहुते जगवाबा चप सारे भागे भागावे के बात मत कर बस इमानाओ की माई के संजीता पसंद आजाए शंकर हाँ माई इलैकी के घर कहाबा इह होस्टल में रहे ली लेकिन अगर साधी के जहां कहीं भी रहत होखे एके जा छोड़ क्या वा का भील माई पसंद निखे का तु जैबा छोड़े कि हम नंदू की साथे लगा दे नाना ठेक भा माई चाला अगर माईतों के कुछ उल्टा फुल्टा बुलो लोकस्ताब हम माई के तरप से मा भी मंगतानी कोई बात नहीं है शंकर इसमें तुम्हारी क्या गलती है गलती है महर बा अगर हम प्यार करे से पहले अपना माई से परमिसन ले ले रहती ता हमारा साथे साथे दुहार दिल ना टूठित हाँ लेकिन कर भी क्या सकते हैं अच्छा शंकर तुम जानना नहीं चाहोगे तुम्हारी मा ने मुझसे क्या क्या कहा अब जानकी का हुई पर एक बार सुनतो ले थे जायत एरे सुनतो लो अच्छा सुनो मेरी और तुम्हारी मा के बिच में क्या क्या बाती है देखा बेटी हमार बेटा शंकर ही हम राखाते सब कुछ बा हमर दुनिया हमा जिये के सहारा हमेशा से इस संकर के पसंद हमार पसंद हो और तू शंकर के पसंद बाड़ू बेशक हमरो पसंद बाड़ू लेकिन हमार एगो शर्ट बा शर्ट न एगो माई के गुजारिश समझिया बीटी तू शादी के बाद हमरा के, हमरा शंकर से अलग मत करिया हमर जीए के सहारा मत चिनिया आप कैसी बात करें है मैं एक बेटे को उसकी मा से अलग करने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकती और शादी के बाद शंकर और मैं हमेशा आपके साथ रहेंगे माजी और एक बात कहो माजी, हाँ बेटी, मेरी मा नहीं, मैं बिना मा की पली बड़ी हूँ, लेकिन आज, आज इस घर में मुझे मा मिल गई है, और हम रखे बेटी, क्यों, कैसा लगा? साज दाज के मेकाप खाके सुखार लाहा के लूँ, साज दाज के मेकाप खाके सुखार लाहा के लूँ, लेकिन मैं सभो मी से सुखार लाहा के लूँ, तुरी मारी एके तिल छीन जारिया, हासल कारा, हर दम यसारी कारे जाके भी तारिया, हासल कारा, हासल मारा लूँ, उडे जैसे तितली उडेलू, निकला के, जान या अंगलाई लब लेलू, भग जागे। दिल के भी सर खड़ कन दे, तु ही बाड़ा, सांस में समाय कन मन दे, तु ही बाड़ा। सुरज के लाली आईसे, कानावा के बाली जैसे, लच के को मोर तो हा, भुलवा के डाली जैसे, लाहे लाहे चाड़े, दिल में लहारी, हासल कारा, हर दम यसारी कारे जाके भी तारिया, हासल कारा। कोसल कारा। गोरी तोरा गली आखे डेहिंपा। चान मारे तो राया के लागे बड़ी सेंपल चान्द तारे तरे ला तरे पोरी राजा मन बेहे जुएला तो गुरों नहीं आपे आप लखे तो हर जबाब नहीं खिये तुला जबाब घाड़ू हमरा जड़ संदी वाना दिलवर के ख्वाब घाड़ू पल खाके लाच्या काल के कमारी आया चालाल कारा हर दम्यासानी कारे जा के भीतारी आया दो बसल कारा मैं कितनी खुशन सीबू कि मुझे इतना अच्छा परिवार मिल गया और मा का प्यार भी जो बजबन में मुझे मिल नहीं सका भगवान आपका लाख लाख शुक्र है हमार लाल हमार लाल क्या कर रहे हो माजी आप मट्र चिलता नहीं खाना बनाए खातिर बाद में बनाओ ठीक है अभी मैंने कुछ बनाया है रसमलाई तु अपना हाथ से बने ले बढ़ा है रसमलाई अच्छे पेज कीजिए पसंद आया बहुत बढ़ी अपा तु खा के देखा बढ़ी अपा अच्छा है अब मैं खाना बनाती हूँ अब बैठिये भाईया से बात कराएं हाँ भाईया जी बबुनी के सब समचार ठीक हुआ भाईया जी एक पीजा खाये के मन रहे खियाल देनी हाँ ली बात करें नमस्ते भाईया खुस रहा भाईया आप वापिस कब आओगे अरे बाबु हम जल्दी आके मिल अपतों से कौनों चीज के दिकत निखे न और हाँ कोई चाहित अफोन करी है हाँ ठीक बाँ जी भाईया हाँ चला है अस्पताल में और भी मरीज है तेरे वज़े से सबको प्रॉब्लम हो रही है मुझे और कोई काम नहीं है क्या चुनाई दे रहा है के नहीं रोना वन कर और निकल यहां से कबसे समझा रहा हो समझ में नहीं आ रहा है क्या यह क्या तरीका है किसी से बात करने का तुमारे अंदर कोई तमीज है के नहीं क्या करो मैडम कबसे बच्चे की लाश लेकर रो रही है लाश देखेना डाक्टर का हो गईल क्या हुआ तुमारे बच्चे को मर गईल हमार बेटा खतम हो गईल सब कुछ चल गईल हमरा के मैंने इसे चेक किया था मामूली साही बखार था और आज अच्छानक से का होई सलाम वालेकूम खान साहा वालेकूम असलाम डॉक्टर सेंग अगला स्टॉक कब तक भेज रहे हो जी कंसाइनमेंट रेडियो हो गया है इक्स्क्यूज मी सर् मैं अच्छा मर गया और मुझे लगता है हमारे आस्पिटल में ये किसी के गलती के वज़े से हुआ है ये क्या बाकॉस कर रही है आप सौरी सर् लेगन मैं सही बोल रही हूँ क्योंकि मैंने कल उस बच्चे का चेक अप के तो उसे बस महमूली सा बुखार था ऐसे कोई बिमारी ने जिसके वज़े से उसकी मौत हो जाए कुछ तो गड़ बड़ सो स्टाप इट प्लीज आपको पता होना चाहिए कि आजकल लोगों की खेलते कूटते हसते फिरते अचानक मौत हो रही है और वो बच्चा तो फिर भी मिमार था लेकिन मुझे लेकिन मुझे बीर नॉट गॉड हम भगवान नहीं है हम डॉक्टर है जीना मरना तो सब उबर वाले के हाद में जो जिन्दा है जाकर अपने वाडनोन की देख रेक करो प्लीज गो डू योर जॉब प्लीज जाओ और हाँ दर्वाजा बंद करके जाना हलो सर कौन थी ये लड़की सीवाज डॉक्टर मुझे लगता है ये लड़की बहुत चालाख है इसके ओपर बराबर निगाह रखो कहीं ऐसा नहो हमारे रास्ते का कांठा बन जाए नहीं नहीं सेर सब मैं मैंनेज कर लूगा ध्यान लगा अगे से ओके सेर का बाद बाद बड़ी परिसान लगा तरू हम तो औरे परिसानी के वज़ा जान सकीला अज हॉस्पिटल में एक बच्चे की मौत हो गए उसी को लेकर मैं सुभे से परिशान हूँ अरे हॉस्पिटल में तो मौत रोजे होत रहला इमें इतना परिशान भिला एक आजो रद्बा शंकर तुम समझ नहीं रहे हो जिस बच्चे की मौत हुई यह वो पूरी तरह से ठीक हो गया था उसे बस मामूली सब उखार था अच्छा तक उच पता चलाल मौत के वज़ा वही तो पता नहीं चल रहा है और तो हर सीनियर डॉक्टर ने कहा है कि इस मामूली से दूर रहे अगर वो बच्चा के मौत बीमारी से ना कौनो दूसरे वज़ा से भाहिलबा तसस्च कवो ना कवो सामने आईबे करी तू टेंसर नाला शंकर उस बच्चे का चेहरा मेरी आँखों के सामने बार बार आ रहा है जब यह भूलने की कुशिश करी है उसकी मा के रोने की आवाज मेरे कानों में बार बार गुंच रही है जैसे के वो मुझसे हिसाब मांग रही है क्या होगा शंकर सब ठीक हो जाई आखे शंकर तुम कहना क्या चाहते हो सर क्या एक नामी होस्पीटल में क्राइम होना संभव है ये कोश्चन में इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि जिस हस्पताल में घटना घटी है उस पर आस्तर कोई आरोप नहीं लगा है शंकर तुम तो जानते ही हो कि वो हॉस्पिटल इंसानों द्वारा चलाया जा रहा है और पैसा इंसान से कुछ भी करा सकता है तुम्हारा शक सही भी हो सकता है सर मुझे इस बात पर भी सक हो रहा है कि कहीं इसमें चंगेज खान का भी हाथ हो सकता है क्या चंगेज खान? आखिर तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि इसमें चंगेज खान का हाथ हो सकता है सर, चंगेज हर तरह का क्राइम करता है अगर हस्पीटल में किसी भी तला का क्राइम हो रहा है तो ये पॉसिबल है कि उसमें चंगेज भी है अगर तुमें शक है तो तुम हस्पीटल की गतिवीदियों पर नजर बनाए रखो और हाँ, हमें इंफर्मिशन मिली है कि चंगेश खान इस समय राची में ही है उस पर नजर रखो और हमें इंफॉर्म कर दे रहो ओके सर सलाम अलेकुम खान साब और डॉक्टर, क्या कर रहे हो, कहीं बिजी तो नहीं हो बिलकुल बिजी नहीं हो, एक धम परी हो, आप होकुम तो करिए अरे भाई, हम आपकी राची में है अच्छा, आप एड्रेस भेजी, मैं अभी पोस्ता हूँ आज आओ, आएम बेडिंग सुनो, मुझे एक बहुत जरुरी काम है, एक छोटा मोटा आपरेसन, आप लोग पूरा का लीजेगा, ठीक है? ओके साथ प्लीज रोकिए भाया, भाया उस गड़ी का पीछा करना है, जल्दी करें आँ आप हो आप हो आप हो कर दो कर दोंट आओ डॉक्टर सलाम आलेकूम खान साब वालेकूम असलाम तरशीर रखिये शुक्रिया क्या लेंगे, पी कॉफी? नो थांक्स यहां आते हुए आप पर किसी को शक तो नहीं हुआ हजारों को मौत के घाट उतार दिया आज तक तो किसी को शक नहीं हुआ तो अब क्या होगा कान साब? हमारा यह अस्पताल का धंदा माशालला बहुत बढ़िया चल रहा है इसमें और तरक्की हो इंशालला मैं गैरेंटी देता हूँ 100% इस धंदे में तरक्की होगी क्योंकि आजकल हजारो बिमारिया हो रही है और लोग अस्पताल आ रहे हैं इलाज कराने और जिनकी किस्मत फूटी होती है वो हमारे अस्पताल में आते हैं इलाज कराने मैं क्राइम की दुनिया का बाश्या हूँ लेकिन क्राइम के मामले में आप मुझसे कम नहीं है, अच्छे खासे तंदुरस आदनी की आखे और किड्नी निकाल के उन्हें आक्सिजन की कमी बोल के मौत का सर्टेफिकेट दे देते हैं, इतना तेज दिमाग तो प्रोफेशनल किलर का भी नहीं होता पैसा खान सहब पैसा, पैसे के खातिर में कुछ भी कर सकता हूं, अभी तो सिर्फ बच्चों को ही मार कर पैसा कमा रहा हूं, अगर मेरी पैसो की भूख पढ़ी, तो एक दिन बच्चों के साथ साथ बूढ़े भी मेरे टारगेट पर होंगे इसी के बारे में बात करने के लिए मैंने आपको बुलाया है मतलब ये कि अपने पैसे की भुग को बढ़ाईए बच्चों के साथ जवानों को भी उपर पहुचाईए इस मुल्क में जितनी ज्यादा मौते होंगी उतनी ही ज्यादा हमारी तिजोरियां भरेंगी इंसा आला ऐसा ही होगा कान साब वांडरफुल ए रशीद कौन है वहाँ मार दो उसे जी भाईजाए अरे हाँ पकड़ उसे वरह भाग गई तो हमारा पोल खूल जाएगा भाग गई मतलब आप जानते होंसे हाँ कान साब हमारे ही हस्पिटल की एक जुनियर डॉक्टर है हमारे है रशीद बली की नहीं हो शॉरी बच के भाग गई वो बच के भाग गई वेवागूफ कान साब एक एक सिरे मुझे दीजे एक सिरे अलो सुनो होस्पिटल के पीछे जो होस्टल है ना वहीं भाग कर गई होगी जी भाईजाए वाईज वाईज थॉप्हॣ बन्ग करता कि थॉच्प किस बन्हों थे सब भाल एई बच्चा ओओ नए जाने दो भुच्चे जाने दो रोको रोके चलो डालो रोके तुम लोग दूसरी काड़ी साज़ागो का भा हो बोरा में बड़ा बारी लागाता ए चुक्चाप चल स्यादा पूस्ताज मत कर बताई भा कहा जाये का भा चल बताता हूँ काओ बताओ ला ना बोराव में काबा छोड़ा जाये दा हमार वड़ा बाता हम निकली डेड़ सा भाइल यह अपन पचास रुपग वा वापस ना लबका कौनो बात ना वह इसे भी जी एस्टी मिला के हमार दूसा तो होते रहे हम फचिए झाप कि भूस बाद राशेट, एड की बली? ये लीजे सबूत वेरी गुड़ ला ला इसे एक मुड़ गुड़ यह रुक हाई जाओ नकली नोट देके गई ले हैं भाई से आप कहा बाणे चल जाओ यहां से वो अभी बिजी है तब तुम ही दे दो मेरा पैसा बात में उनसे ले ले ना बोला ना, चुपचप जाओ यहां से इसका मोबाईल कहा है मोबाईल मेरे पास है लाओ, लाओ दो मुझे तैंक यू नहीं मिलेगा तेरा पैसा, क्या करेगा तुछ चाल, चाल, निकाल नहीं तो तेरे पास पैसा है ना, वो भी छेन लूँगा सलाम आलेकूम खान साब वालेकूम असलाम वो लड़की मिली क्या लड़की मिल गई है, आप होटल मेहराम कीजिये, हम लोग अभी आए उसको ऐसी मौत दो कि दुबारा कोई ऐसा करने की हिम्मत न कर सके डॉक्टर साब इसका क्या करना है? जान से मार दो इसे जान से मार देना यार लेकिन पहले मुझे अपनी आग तो बुझा लेने दो वैसे डॉक्टर, कमाल का ड्रक्स है ना चखले इसे, बेरी गुड आइडिया स्कूच चखने का तुम मजा ही कुछ और होगा तुझे वीडियो बनाने का बहुत शोक है ना आज हम बनाएंगे वीडियो और उसे वारल भी करेंगे जेकी कम आन बचाओ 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 बचे गे लव बचाओ बचाओ ए engineer जाओ जाओ बचाओ जाओ वान कि वास कि फंस कि था जा कि अब दिवाई अएफ रख रख सुट्टस। कि अ खई अएछी कि अगाई हाग हुग हाग अबत झाई हुग हुए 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 घए पॉर हुए कप्छॉर कर दो एफ कर दो स्थिर हैisce के लु링 ए सुछी क्छिर वह कुछ एंट प्रकेश को कि यह वार्टा इंग पर दो, अजा दो पर दो, अजा अज़ा नहीं? यह डोक्तर से एंग हैं! विर्चेटल में वाले महासूम बच्छो की अखिक दिखने निकाया कर चंग इसकान बेश्टा है यह डॉक्टर नहीं है, डॉक्टर के नाप पर जलाद है जलाद अर यह जूड बोल रही, डॉक्टर भगवान का रूप होता है और यह आपको पता होगा, मैं किसी की जान कैसे ले सकता? देखें, मैं एक डॉक्टर हो, शरीम डॉक्टर हो, मुझे जाने दो मैं आपको इतना पैचा दूँगा, कि आप माला माल हो जाएगा प्लीज भाईजा, ऐसा इंसान को किसी भी हतक ले के जा सकता है, ऐसा मैंने सुना था लेकिन तुने तो उस आथ को भी पार कर दिया तो इंसान हो ही नहीं सकता बहुत ज्यादा इंतेजार नहीं कराऊंगा, जंगेज को भी जल्दी भेजूगा तेरे पास, निकाल दो बहुत अगेज़गा इंसान को किसी पास्टाई वालाग जंगेज़खा स्ट्टाई ज्यादेको ऑकाल तेरे अभले मिन लाईज़गा थे तुनेख़गा ले जिस आए हैं, तो ठी ंए हैं। अज़गा वेले वेलग तो आयोलोरो बाँजा, हो mil नोहता माँजाzhो मिल आ माँजा रईल रह पाँ जाओ, मिलता माँ जाओ, अभी पूरा नई खे भई रवानी प्यार जनले मकाओ, होज गोईल चार प्यार के आसारवा खोराईल कोना कोना, सट जाली पहत जाओ, ये हो हां मर सोना प्यार के आसारवा खोराईल कोना कोना, सट जाली पहत जाओ, ये हो हां मर सोना पूझो नाही दोरत बाड़ा कोई सन अरण, देहिया कठी चलेला पुरा सोरत तो नहीं ही लेह पता रस नसता जान ले मकाओ, होज गोईल चार जान ले मकाओ, होज गोईल चार बजे दा चार जाहे बजे दा पाच हो, छोड़ा बना जाब ले मकाओ, पूताई नाहीं आच हो जान ले मकाओ, होज गोईल चार जाहे बजे दा पाच हो, छोड़ा बना जाब ले मकाओ, पूताई नाहीं आच हो पॉला आराम पिया फेर होई राद, डाला ना परबलम में पूझा जान ले मकाओ, होज गोईल चार भाइचान कोई टेक्सी ड्रैवर था क्या बुले वो एक टेक्सी ड्रैवर था पेवकूफ, हम जानते हैं, वो टेक्सी ड्रैवर नहीं रा का एजन्ट था जैकी, तुझे अमारने वाले को हम तेरे साथ दफन करेंगे, छोड़ेंगे नहीं उसे, हमारा वादा है तुमसे, तुमसे अमारा वादा है। यह कितना अच्छा है ना, हम दो कैसे पूप बहुत अच्छा है, वोड़ें पूप बहुत अच्छा है यह कितना अच्छा है अच्छा है इस थी रवका है यह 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 मुझे मालूम था मेरे भाई को मारने वाला कोई मामूली इनसान नहीं होगा सिन्ये तेरी मौत बहुत हाई फाई रखी हमने बस इतना जानने कि मैं तेरे लिए यमराज हूँ फर्क इतना है कि यमराज मरने वालों के पास जाता है और तू खुद मेरे पास चलके आया है तू मारेगा हमें अभे तू मारेगा हमें किल दिस बाद बैन युद चुद झाद झाद युद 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 कर दो दूह कर दो कर दो कर दो यूो झारती अपान रोच though में यूञंग है वाक आल यॹ यॉinू यूज कि अजिए säga टिए झार खिफे it कि अँ़ कि अधव जैहिं सर शंकर हमने सुनाये कि जंगेश खान इस वक्त तुमारे कब जिम्हें है यस सर और अम मैं इसे हमेशा के लिए आजाद भी कर रहा हूँ तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगे बल्कि सही सलामत उसे हमारे पास लेकर आओगे शंकर बात मेरे इजाज़त देने या ना देने की नहीं है शंगेश खान ने अपना काला बजार और क्राइम पूरे दुनिया में फैला रखा है हम उससे सबसे पहले पूछेंगे उसके क्रिमिनल वर्ल्ड को फिनिश करेंगे फिर उसके बाद उसे बात को समझा करो तुम इस वक्त उसे नहीं मारोगे नो सार ट्राइटो अंडेस्टैंड हमारे उपर पॉलिटिकल प्रेशर भी है झाम हुँँँँँँँआ शंकर शंकर मैंने तुम्हारे बाहदुरी पर कभी भी शक नहीं किया लेकिन ऐसी कौन से मजबूरी थी जो तुम्हें अपने आपको मृत घोशित करना पड़ा हाँ शंकर तुम्हारी गहानी सुनके ऐसा तो कुछ नहीं लगा जिसके कारण तुम्हें अपने आस्तितु को छुपाना पड़ा मजबूरी तो थब पैदा हुई सर जब आपका कानून चंगीज को सजा नहीं दिलोआ पाया और वो भाग गया तो क्या भागने के बाद चंगेज ने तुमसे बदला लेने की कोशिश की कोशिस के असर उसने तो मेरी पूरी दुनिया ही खतम कर दी माजी माजी अरे माजी बहुँ सुन्दर लगा तडू बाकी एजा अचानक कैसे अरे अपकी याद आ रही थी तो सोचा अपसे मिलते चलो बहुत बढ़िया आओ चलो बैठा अजसे माजी आप मेरे हाथ का खाना खाने के आदत डालो और आराम करने के भी क्योंकि शादी के बाद में को कोई भी काम नी करने दूँगी समझे जैसन तो हार मर्जी हलो हलो अरे तुझे क्या लगा था मैं हमेशा के लिए पिंजरे में बंद हो जाओंगा मैं शेर हूँ शेर जो पिंजरे में नहीं खुल्ले में घुमता है तेरे कोई आखरी इच्चा है तो बोल क्योंकि वक्त नहीं बचा है तेरे पास तू खुद मेरे हाथों मरते-मरते बचा है तेरी आउकात नहीं मेरी कोई भीक्षा पुरा करने की लगता है कि तू भूल गया कि तेरा अपना परिवार भी है इसलिए इतनी अकल कर बात कर रहा है हमारे बीच परिवार को मतला एई, परिवार को तू लाया हमारे बीच में मेरे भाई को मौर की बस तो देखते जा माई मैं गापिया अज वहाँ ऑडना शचक diversity वहाँ शचकर शचकर वहाँ क्षूू। एच हुँ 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 एमई माय 레 हग वर लमै हुँ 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 संजीट, संजीट, कोषिना हुड़ दोगी हुड़ दोगी मन सपना के महल बनवे मन सपना के महल बनावे दुनिया धेला चलावे जिनिगीया के खेला समझ में नयावे जिनी गी आखे खेला समझ में नयावे जब जब दिन बिगडे पद होला के हूँ रोक न पावे जब जब दिन बिगडे पद होला के हूँ रोक न पावे जाने काली खल किसमत में ईना पता चल पावे जिनी गी आखे खेला समझ में नयावे जिनी गी आखे खेला समझ में नयावे अरे जीने के लिए बड़ा जिग्रा होना चाहिए तेरे जाने के बाद कोई राव एजेंट मेरे नजदीक आने की हिम्मत भी नहीं करेगा बगवान के क्रिपा से मैं बच गया लेकिन सर अगर उस दिन मैंने चंगीज खान को मार दिया होता तो आज मेरा प्यार मेरे पास होता और मेरी माँ भी मेरे पास होती शंकर वो ओर्डर मैंने हाई कमांड के कहने पर दिया था मुझे गलत मत समझो आपको ही नहीं मैं अपने देश के पूरे कानून बेवस्था को गलत समस्ता हूं और इस रोई एजेंसी से तो सक्त नफरत करता हूं शंकर तुम्हारा गुस्सा जायज है हम तुमारे माँ और प्यार को तो वापस नहीं ला सकते लेकिन इस देश के सैकड़ो बच्चे जो इस वक्ट चंगेश की गिरफ्त में हैं उनका भविश्य तुम बरबाद होने से बचा सकते हो और अब तो हमारी सरकार की भी आँखे खुल गई है वो चंगेश की गिरफ्तारी नहीं उसकी मौत चाती है चंगेश खान ने सिर्फ तुमारा ही नहीं बलकि सैकड़ो परिवार का सुक छीना है और तुम्हें उन सब का बदला लेना होगा अब हम और टाइम वेस्ट नहीं कर सकते फिनिश हिम आज की सबसे ताजा खबर अभी अभी हमें विशेश सूत्रो द्वारा मालूम चला है कि अंडर वर्ल डॉन चंगेश खान ने बच्चों को मौरा बना के सरकार से अपने आदमियों को छुड़वाने की शर्द रखी है और सरकार को उन्होंने 48 घंटे की मोहलत दी है सरकार ने ततकाल बैठक के लिए सभी अधिकारियों को बुलाया है चल पटापाट सरकार भी आपके सामने घुटने टेक देगी सही बोला हलो मैंने तुम्हें 48 घंटे का समाई दिया था तुमने अब तक मेरे आदमियों को नहीं छोड़ा है अब इस देश का भविश्य मेरे हाथ में है इन सारे बच्चों की कतल की जिम्मेदारी तुम्हारी होगी समझ गई तुम प्लीज निसें टो में उन बच्चों को कुछ मत करना आप अंदर नहीं जा सक्ति मेरे चंगेज खान जी से मिलना ज़रूरी है मैंने बोला ना कि आप उनसे नहीं मिलता क्ती आप एक बार उनसे बात करके देख लिजे कौन है ये शायद वो फिरोज खान की बहन है सर फिरोज खान की बहन? बुलाओ इसे ठीक है सर गार्ट जी सर उसको अंदर आने दो जाएए असलाम वाले कुम वाले कुम क्या बात है? मेरे भाई को जान से मार दिया फिरोज को मार दिया? किसने? रॉइ एजेंट शंकर ने क्या? शंकर जिन्दा है? लेकिन वो है कहा? लेकिन अब हम उसे मरते वे देखना चाहते हैं इस पूरी काहिनात में मेरा मेरे भाईजान के लावा कोई नहीं था आप उसे मार डालो जरूर मरेगा मात भी ऐसी होगी कि उसकी रूख आप जाएगी पता करो कहा है शंकर? ल हुआ है नहीं कि लावेःट झाल पे लिए किया एगा ... यह शेय की दाहार है, जो तुझ जैसे पहार का सीना रॉन ने आया है, निपटले, अगारी को छोड़ माद, अगर उस दिन मैंने चंगेज खान को मार दिया होता, तो आज मेरा प्यार मेरे पास होता, और मेरी माँ भी मेरे पास होती, शंकर तुम्हारा गुस्सा जायज है, हम तुम्हारे माँ और प्यार को तो वापस नहीं ला सकते, लेकिन इस देश के सैकड़ों बच्चे, जो इस वक्त चंगेज की गिरफ्त में हैं, उनका भविश्य तुम बरबाद होने से बचा सकते हो, हाँ, शंकर, अब तुम्हें ज्यादा देर नहीं करना चाहिए, खत्म कर दो चंगेज खान को, मैं मानती हूँ, कि तुमने मेरे भाई को मार दिया, पर मुझे इसका जरा सा भी गम नहीं है, क्योंकि मुझे पता चल गया था, कि मेरे भाई चंगेज खान के लिए काम करता था, है रोक, चीनी डालने से जहाँ चीटियां भी नहीं आती, मां तू कैसे आ गया, यहाँ चीटी ही नहीं, कुछ देर में चील कवे भी आएंगे, अबे, यह चीटीया का घोसला नहीं, शेर की गुफा है, भले ही ब्रह्मा ने तेरी मौत ना लिखी हो, लेकिन आज तू यहाँ से जिन्दा नहीं जाएगा, लेकिन उसी ब्रह्मभाजी ने तेरी मौत लिखी है, मेरे हाथों से, और आज के ही दिन, बैया, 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 मार दू मैंसे, बैया, All I got it, बैया, All I got it! वेहाँ शंकर शंकर चोड़ो मुझे चोड़ो मुझे मुझे अमानने का ख्वाफ दिखता है चंगेज हैदर खान को अरे अमोद का स्वधागर हु मैं तेरे देश में इंसान पैदा किसी की भी मर्दी से हो लेकिन मरता मेरी मर्दी से है किसी को मैं जब चाहूं तब मसल सकता हूं तो रेक तू है जिसकी आँखों में मेरे लिए खौफ नहीं है डर नहीं है लेकिन आज आज तेरी आखों में वो खौफ और डर दिखेगा तू ठरेगा और चिलाएगा जिन्नगी की भीख मांगेगा तेरा हिंदुस्तान हमेशा मेरे पैरों के तले था और रहेगा शंकर शंकर उठोडोड अगर आज तुम नहीं उठे तो वहर माबाप का कोक्सुना हो जाएगा तुहे हिंदुस्तान की कसम है एपजाऊ शंकर उठ जाऊ शंकर नहीं उठनेवाला बताँ बताँ छांकर का ताम यह बताँ बताँ एक बाल और का ताम यहाँ एक निए एक वाव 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 वज़ वाव शंकर यॉ आर ग्रेट यॉ यॉ आर किंग शंकर तुम जीत गए मुझे छोड़ दो माफ कर दो शंकर मैं, मैं बदा करता हूँ, आज से सारे इल निगल धंदे बंद कर दूँखा, आफ कर दूख। क्या बोला था तू? क्या बोला था तू? डर, भक्त तेरी! ये संकर सिर्फ उस संकर से डरता है! तेरे जैसे रास्ते के कंकर से नहीं! और तर! डरते वो लोग हैं जो मर कर भी जमीन में छुप जाते हैं! हम हिंदुस्तानी मरने के बाद भी आख से खेलना पसंद करते हैं! जाए स्रीराम! जाए स्रीराम! जाए स्रीराम! जाए भारत मतकी! जाए! राच भामे एको बिर पलोंद नहीं हिला ता कोई हिसे जिके सवाद नहीं मिला राच भामे एको बिर पलोंद नहीं हिला ता कोई हिसे जिके सवाद नहीं मिला ये तो पताता है मेल नहीं हुआ दिवारी मेरा हुए नो देल दिवारी मेरा हुए नो देल एही से राते खेल नहीं हुआ तर जो भी होई कया फेल एही से राते खेल नहीं हुआ तूटन न चूड़ी पनोई उने छूझे विचल सारी रतिया हो आचनोत दोल सुनो ये धोनिया हमही उता रब लतिया हो तर्धा पतर्धा चरहब नाओ पूरे दिल सपनों नोखाओ जानीन भोटर बोय तरी भी मोगे पते लस धोखाओ सेजबल तो ना काहे तेल नहीं हुआ धीबारी मेरा हुए न देल धीबारी मेरा हुए न देल एही से राते खेल नहीं हुआ तर्धा भी होई गया पेल एही से राते खेल नहीं हुआ हाँ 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 माई कैर मामा की हाँ पापा कैले पड़ना यरोगों अचते जरूर होई घटना साहदी से पहले देखाने चाहे लूदी बाता हर लेखा हो माजार कोही न मेली पालह बाला भोन चानी पारे उको रवांके सोखरा जाओ मान तो हर भार गयल काओ केला कैना है भोखरा जाओ हर भारी खाय केखो जेलूची कुन चेली बाता हर लेखा हो माता हर लेखा हो माजार कोही न मेली माता हर बाला हो माजार कोही न मेली